यह कहानी इस बारे में है कि एक अंतिम संस्कार में शामिल होने के दौरान क्या हुआ था। बीस साल से भी पहले ग्रामीण लोगों के अधिकांश अंतिम संस्कार उनके अपने आँगन में ही किए जाते थे। एक अंतिम संस्कार शेड स्थापित करके और ताबूत को शेड के नीचे रखकर। एक बार जियो ये और उसकी दूसरी चाची अपने सबसे बड़े चाचा के अंतिम संस्कार में शामिल होने गई। सबसे बड़े चाचा अपनी चाची के निधन के बाद से अकेले रह रहे थे, जो बहुत दुखद था। बाद में उनके अपने बेटे और बहू से रिश्ते खराब हो गए। इसके बारे में सोचने में असमर्थ, उसने अपने घर के छत के नीचे फांसी लगा ली। अंतिम संस्कार के तीन दिन बाद तक दूर के रिश्तेदार मेरे चाचा के परिवार के साथ उसी गाँव में और उनके घर पर रहे और अकेले में चुपचाप फांसी लगाने के मामले पर चर्चा करते रहे। खास तौर पर दूसरी चाची बहुत बातें करती थी और ऐसा लगता था कि उनके मन में फांसी लगाकर आत्महत्या करने के बारे में बहुत जिज्ञासा है। रिश्तेदारों का एक समूह आधी रात के तीन या चार बजे तक बातचीत करता रहा। दूसरी चाची ने कहा कि वह शौचालय जाना चाहती थी, लेकिन अकेले जाने की उसकी हिम्मत नहीं हुई, इसलिए उसने छोटी पीढ़ी की एक लड़की को बुलाया, एक दूसरे का साथ दे। ग्रामीण शौचालय घर के ठीक पीछे है। लाल ईंटों से बने एक छोटे से घर में एक बैठने का गड्ढा है। दोनों शौचालय जाने के बाद वापस चले गए। कुछ कदम चलने के बाद दूसरी चाची अचानक रुकी, फिर अपने हाथों से हवा में खरोंचते हुए बोली, सड़क पर कपड़े लटकाने वाले तार किसने डाले? उन्होंने लोगों की गर्दनें लटका दी। छोटी लड़की ने उसे बहुत डरते हुए देखा और बोली, दूसरी मौसी, सड़क पर कपड़े लटकाने के लिए तार कैसे हो सकते हैं? और तो और, अभी जब हम यहाँ आए थे तो कपड़े टांगने के लिए तार भी नहीं थे, अब तार है। दूसरी चाची अभी भी उसकी गर्दन को छू रही थी, लेकिन यह वहाँ है। यह सुनकर जूनियर लड़की को अचानक कुछ ख्याल आया। वह इतनी डर गई कि चिल्लाते हुए भाग गई। जब उसने लोगों को घर से बाहर बुलाया तो वह दूसरी मौसी के घर पहुँची और देखा कि उसकी आँखें सफेद हो गई है और वह जमीन पर गिर पड़ी है। हर कोई उसकी मदद करने की कोशिश कर रहा था। उसे अंदर ले जाया गया और उसे ठीक होने में थोड़ा समय लगा। पूछने पर उसने बताया कि उसे महसूस हुआ कि कोई तार उसकी गर्दन में कस रहा है और लटक रहा है, लेकिन सड़क पर किसी और को कोई तार नजर नहीं आया, लेकिन दूसरी चाची की गर्दन पर लाल निशान।